होपिंग कि आप सब अच्छे होंगे। तो आज फिर से वीडियो बनाने चले आए। आज का टॉपिक आपका जो थंबनेल में देखे हैं और टाइटल में देखे हैं, आज बात करेंगे फ़िश का डिजीज़ लेके, ठीक है। डिजीज़ क्यों आता है, किस लिए आता है, कैसे आता है, ये सब लेके। तो पहले मैं इधर अपना टैंक का पीएच और आपका टीडीएस मेज़र कर रहा था। मेरा इधर पीएच आपका सेवन पॉइंट एट्टी फाइव है, मतलब अभी प्रॉपरली मेज़र नहीं हुआ, हो रहा है। और आपका टीडीएस मेरा है सात सौ सिक्सटी सेवन है। तो फिर देखिए मेरा इधर तो वियतनाम कोई भी है, साथ में सिंगी भी है। सिंगी का ज़्यादा हाई सेलिनिटी में इसका प्रॉब्लम आ जाएगा, तो इसलिए हम सेलिनिटी लेवल को इस लेवल में ही रखें हैं। और मेनली सेलिनिटी मीटर सभी तो अफोर्ड नहीं कर सकते, इसलिए मैं सेलिनिटी मीटर शो नहीं करता हूँ। मैं टीडीएस को ही प्रेफर करता हूँ, क्योंकि वो लो कॉस्ट में अच्छा काम कर जाता है, लेकिन सेलिनिटी बेस्ट। टीडीएस का कोई अलग करके उतना भूमिका नहीं है, आपका सेलिनिटी का ही मेन भूमिका है। तो आज आपका बात हो रहा है कि आ, मछली का डिजीज़ क्यों आता है, कैसे आता है, क्या करे, ठीक है, वो लेके। तो पहले बेसिकली biofloc में देखिएगा, अगर आप कोशिश कीजिए कि मछली को डिजीज़ नहीं आएगा, कैसे कीजिएगा, अगर आपका पानी का सब कुछ ठीक रहता है तो फिर ठीक है। अगर आपका पानी में जो पैरामीटर्स है वो ठीक रहता है, आपका पानी में स्लज नहीं रहता है, आपका पानी क्लीन रहता है, फिर आपका मछली फीडिंग अच्छा से लेती है, फिर आपका उसका ग्रोथ अगर ठीक है, और ये सब सिम्टम्स अगर आप देखते हैं कि सब कुछ ठीक है, तो आपका टैंक में कोई डिजीज़ आने का संभावना नहीं है। लेकिन अगर किसी का पकड़ लीजिए अमोनिया, वियतनाम कोई मछली का अमोनिया हाई होने से भी इफ़ेक्टिव नहीं होता, लेकिन इट इज़ रिस्की बिकॉज़ उधर आपका डिजीज़ आने का चांसेस हो जाता है और आता भी है। अगर वो आपको टाइम देती है कि आप ठीक कीजिए, नहीं तो आपका वो टैंक में प्रॉब्लम करेगी, मतलब उसका डिजीज़ आ जाएगा। वो आपका फंगल हो सकता है, वायरल भी हो सकता है, बैक्टीरियल भी हो सकता है, और ये एक से बढ़ के जल्दी जल्दी पूरा टैंक में फैल जाती है, ठीक है। तो फिर इसका क्या होता है, आपको ट्रीटमेंट करना पड़ता है। वियतनाम कोई पहले तो बहुत स्ट्रांग मछली है ये, विदाउट एयर मतलब विदाउट ऑक्सीजन इन वाटर ये कल्चर की जा सकती है। देखिए मेरा इधर हम ऑक्सीजन रिमूव कर दिए, क्योंकि आप बोलिएगा कि ये biofloc नहीं है, ठीक है। हम आपको इसका विश्लेषण बाद में देंगे कैसे ये biofloc है। इसमें आपका सब कुछ है, आप बोलिएगा इसमें आ, क्या क्या है क्या क्या नहीं है। इसमें आपका बैक्टीरिया भी है, इसमें आपका Five to six types of bacterias है। फिर आपका कुछ जू प्लांटन एंड फ्लाइटोप्लांटन भी है थोड़ा बहुत। हम आ, मेरा ये एक्सपेरिमेंट बेसिस बोलिए या कुछ और बोलिए, हम कोशिश कर रहे हैं। मेरा इधर पानी ना बदबू होता है ना कुछ होता है, ठीक है। तो my water is okay, ammonia सब कुछ हम पहले भी मेज़र करके दिखाए थे पिछला वीडियो में। तो अभी बात करेंगे कि इसका अगर डिजीज़ आता है क्या क्या सिम्टम्स है, कैसा क्या डिजीज़ आता है, क्यों आता है, ये सब, ठीक है। मेनली पीएच फ्लक्चुएशन के कारण जेली टाइप का रोग आता है, जिसको मेनली जेली रोग बोलता है। लेकिन जेली रोग ये जैसे पकड़ लीजिए आप आ, टैंकी में फार्मिंग, मार्केट में बेचिएगा तो biofloc बोलिएगा तो वो समझ नहीं पाएंगे टैंकी फार्मिंग। वो लोग का एक ठो पकड़ लीजिए आपका मुंह से मुंह में, मतलब आपका एक जन बोला तो एक और जन उसको पकड़ लिया, मतलब कोई बोला कि टैंक में तो वो लोग समझे टैंक में, उसको biofloc समझाएगा तो वो नहीं समझेगा। तो वही चीज़ है कि आपका अगर जेली बोलिएगा तो सभी जेली समझ रहा है, जेली टाइप का हाँ वही है, टैंक में ही हो रहा है, तो biofloc समझेगा तो क्या बात होगी वैसा। तो वही जेली टाइप का सभी बोलता है। तो ये आपका मेनली फंगल अटैक है, वो फंगस के लिए होता है, स्ट्रेप्टोकॉकस फंगस के लिए होता है। तो उधर आपका मेनली ये छत्रक रोग बंगाली में बोलते हैं, छत्रक रोग। तो ये मेनली फंगस के लिए अटैक है, फंगस अटैक है। तो इधर क्या करते हैं हम लोग मेनली फंगल ट्रीटमेंट करते हैं तो ठीक है। अगर ये प्रॉपरली ट्रीटमेंट नहीं होता, आ, ये ठीक होने में टाइम लगता है थोड़ा बहुत, ठीक है। अगर प्रॉपरली कोई cure नहीं कर पाता है तो ये बाद में वो मछली वीक होती है, खाना छोड़ देती है। क्या करती है आपको पकड़ लीजिए मछली को डीजे पहले फीडिंग कम हो जाएगा, ठीक है। कुछ मछली फ्लोट करेगा, मतलब फ्लोटिंग इन टॉप, फिर आपको पता चलेगा कि जो डेड हो गई तो उसका बॉडी में आपका ये सब रैशेज़ है, आपको ये सब पता चलेगा। तो आप उसको देखोगे, फिर आप थोड़ा बहुत नेटिंग करोगे, देखोगे क्या है क्या नहीं है। फर्स्ट सिम्टम है मछली अगर डिजीज़ विजीज़ कुछ हुआ या कुछ को प्रॉब्लम हो रहा है, वो फीडिंग रिड्यूस कर देगी, बहुत कम हो जाएगा उसकी फीडिंग, ठीक है। फिर वाटर क्वालिटी भी आपको चेक करना पड़ेगा कैसा क्या वाटर क्वालिटी है। तो mainly pH fluctuation, temperature fluctuation के लिए वो रोग आता है वियतनाम कोई में, ठीक है। और ये डिजीज़ आपका सिंगी में भी आता है, आ, जेली नहीं, वो भी जेली टाइप का ही होता है, लेकिन उसका ट्रीटमेंट थोड़ा अलग है सिंगी का। हम अभी कोई का ट्रीटमेंट बोलते हैं। अगर कोई मछली को आपका ये ट्रीटमेंट मतलब ये डिजीज़ आता है तो आप आ, क्या बोलते हैं, पर टेन थाउजेंड लीटर आप थ्री ग्राम्स ऑफ तूते, तूते बोलते हैं बंगाली में, आपका कॉपर सल्फेट, वो तो आप अच्छा से पानी में घोल के उसमें एक से दो ग्राम आप पोटेशियम परमैंगनेट मिला के आठ इंची पानी रख के टैंक का उसमें घोल के दे दीजिए। एक घंटा मछली को रखिए, फिर आप पानी फेंक दीजिएगा। तो मछली का जो कवरिंग्स है, मतलब बाहर का जो जेली है वो रिमूव हो जाएगा। उसके बाद आपको इस्ट्राकोना जेल चार सौ एम जी का मिलता है मार्केट में, वो तो आप ले आके खाना में कंबाइन करके एक तो टैबलेट अढ़ाई सौ ग्राम फीड में मिला के आप मछली को खिलाइएगा तो जो थोड़ा बहुत स्क्रैचेस रहता है वो सब रिकवरी हो जाती है। वियतनाम कोई का हम आपको बोले। इसके बाद आपका आ जाता है सिंगी का लिए। सिंगी का अगर आपका देखिए मेनली इसका अगर फंगल ट्रीटमेंट आता है तो इसका डिजीज़ समझना थोड़ा बहुत मुश्किल होता है जो लोग फार्मर्स हैं, नया फार्मर्स। तो जब भी कोई डिजीज़ आता है हम प्रेफर करेंगे तो एंटीबायोटिक थोड़ा बहुत खिला देने के लिए, ठीक है। अगर पकड़ लीजिए यही सेम रोग आता है तो आप क्या कीजिएगा, आप जस्ट प्लेन वाटर में रख के पर थाउजेंड लीटर मेरीक्विन एरिनोफ्लॉक्सासिन जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं पंद्रह एम एल करके प्रति हज़ार लीटर में और बीस एम एल करके प्रति एक के जी खाना में। ये हिसाब है आपका मेरी क्वीन का, ठीक है। ऐसा करके आप लोग उसको दे सकते हैं सिंगी मछली के लिए, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा और मछली जल्दी ठीक हो जाएगा। और ये सब देखिए मेडिसिन ट्रीटमेंट आपका तीन दिन होगा। तीन दिन में अगर देखते कि थोड़ा रिकवरी हो अभी बाकी है तो आप उसको सात दिन तक लेके जाएंगे। सात दिन का बाद ये मछली प्रॉपरली क्यूर्ड, ओके, उसके बाद कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा आप, आपका कल्चर में। सिंग का बात कर लिए तो ये दोनों था आपका जेली रोग का बारे में। ये मागुर के लिए भी आता है। मागुर का में आप सिंगी का जो है वही ट्रीटमेंट कीजिएगा तो फिर क्योर हो जाएगा। और अभी आपका बात करेंगे हम लोग, तो हम लोग मागुर लेके, देसी मागुर जो है, ठीक है, तो क्या होता है देसी मागुर में और सिंगी में बहुत सारा डिजीज़ेज़ हैं जो प्रॉपरली अगर हम लोग नहीं ऑब्ज़र्व करेंगे तो उसका ट्रीटमेंट निकालना बहुत मुश्किल है। तो उसके लिए आपको कल्चर डिटेल सब कुछ जानना चाहिए, नहीं तो डिजीज़ बोलने में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम आएगा और अच्छा से क्योरमेंट नहीं होगा। तो मागुर का जो मेनली ये जेली डिजीज़ है वो भी इससे क्योर हो जाता है। मागुर का बहुत टाइप का ट्यूमर्स होता है, उसमें एंजाइम सब अच्छा प्रॉपर एंजाइम्स खिलाना पड़ता है, विटामिन्स खिलाना पड़ता है, वो भी ट्यूमर्स भी क्योर हो जाता है। फिर उसका आपका ड्रॉप्सी रोग है, ड्रॉप्सी में जो आपका ड्रॉप्सी मेनली आपका आ, सब फिश के लिए होता है, लेकिन मेनली सिंगी मागुर का देखा जाता है फार्मर्स में, नया फार्मर्स को। तो उधर आपका मेनली कंसंट्रेशन प्रॉपरली नहीं होता आपका बॉडी और पानी का बीच में मछली का, तो उसके लिए मतलब पकड़ लीजिए आपका आ, क्या बोलिएगा आप, लूज़ मोशन बोलिएगा, मछली का लूज़ मोशन, पेट ख़राब है वो टाइप का, उसमें आपका मछली का पेट फूल जाता है, ऊपर में फ्लोटर करती है कभी-कभी। और देखिएगा सिंगी मछली मागुर मछली ऊपर में फ्लोट करती है कभी, मतलब जिसका मछली मोर्टेलिटी हो रहा है उन लोगों का आपका मछली कभी ऊपर में आके एकदम टावर की तरह, मतलब लाइक एंटीना आपका वो एकदम स्ट्रेट है, सब बाल मतलब जो सूंड होता है, सूंड मतलब क्योंकि सब कैटफिश बोलते हैं क्योंकि सूंड है मतलब कैट की तरह इनका दाढ़ी है, तो दाढ़ी निकाल के पानी में आपका तैर रही है, तैर मतलब फ्लोट कर रही है, ठीक है। तो आपको समझना है कि कुछ तो गड़बड़ है पानी में। वो लोग आपको इशारा कर रहे हैं कि मेरा कुछ गड़बड़ है, आप वो ठीक कीजिए, मेरे को इधर रहने में प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है। They are giving you some opinion that you must treat the water. आपको बोल रहे हैं कि आप पानी ठीक कीजिए वरना मुझको प्रॉब्लम हो रहा है, तो आपको समझना पड़ेगा मेनली, ठीक है। ये नहीं कि उनको डीओ शॉर्टेज हो रहा है, उनका पानी में कुछ गड़बड़ है, आपको पहले पैरामीटर सब चेक करना पड़ेगा, मछली का बॉडी में स्पॉट्स है या कुछ है, ठीक है। मेनली क्या आपका पानी में अगर कुछ गड़बड़ होता है तो ही आपका प्रॉब्लम होगा। आपको ऑब्जर्वेशन में रखना पड़ता है। सिंगी मागुर करिएगा तो आपका आज का कितना पैरामीटर था, कल का कितना पैरामीटर था, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, ऑब्जर्वेशन में थोड़ा बहुत सेंसिटिव पकड़ लीजिए आप, ठीक है। लेकिन अगर प्रॉपरली मेडिसिन डोज पहले कर लिया जाता है, जो हम प्रेफर करते हैं एंटीबायोटिक डोज, तो आपका मछली एकदम स्ट्रांग रहती है और इसका कोई डिजीज़ आने का संभावना बहुत कम हो जाता है, ठीक है। तो फिर आपका आ गया आपका आ, हम पकड़ लीजिए जो हो रहा है आपका ड्रॉपसी, तो उधर हम क्या कीजिएगा, मछली को एकदम प्लेन वाटर में रख के आठ से दस इंच उसको सॉल्ट बात दीजिएगा। पर आ, लीटर आपको जीरो पॉइंट फाइव ग्राम नमक देना है, जीरो पॉइंट फाइव ग्राम नमक। तो आप हिसाब कर लीजिएगा कैसा आएगा। आपका देखा गया कि आपका टोटल दस हज़ार लीटर पानी है, या फिर आप पकड़ लीजिएगा आपका दस हज़ार लीटर टैंक में आप पाँच सौ ग्राम नमक घोल के आप मछली को बाथ दे दिए, सॉल्ट वाटर बाथ हो गया। उसके बाद आपको मछली के खाना में आपको proper vitamins, vitamin B and vitamin C, ये दोनों मेन है, और साथ में कुछ एंटीबायोटिक्स और कुछ एंटीफंगल और बाइंडिंग जेल, मतलब जो आपका लीवर टॉनिक है वो आप यूज़ कर सकते हैं डाइजेशन के लिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका ड्रॉप्सी का भी हो गया। फिर आपका आता है तलापिया मछली का जो मेन डिजीजेज हैं। कोई बोलता है कि दादा माउथ ओपन करके मर रही है, क्या करे, कौन सा डिजीज़ है। देखिए वो डिजीज़ नहीं है मेरे लिए, वो प्रॉपरली आपका ऑक्सीजन शॉर्टेज के लिए मर रही है। आपको ऑक्सीजन ठीक करना पड़ेगा, ऑक्सीजन का सेटअप ठीक करना पड़ेगा, मछली का डेंसिटी देखना पड़ेगा, फिर आपको वो ठीक हो जाएगी। अगर आपका सब कुछ प्रॉपर रहता है टैंक में तो मछली मुंह ओपन करके नहीं मरेगी। फिर आपका तलापिया का देख-, देखिएगा पेट फूल के या फिर पेट फट के या फिर पेट में येलोइश या ग्रीनिश कलर होके मर रही है, वो उसका डाइजेस्टिव प्रॉब्लम के लिए आप लोगों को उसको आप क्या बोलते हैं खाना में प्रॉपरली नमक, थोड़ा नमक देना पड़ेगा, एक के जी खाना में दस ग्राम की तरह हिसाब से। और बाइंडिंग जेल जो है मतलब आपका जो लीवर टॉनिक है वो तो आप डाइजेशन के लिए वो तो आप मिला के दीजिएगा तो मछली का डाइजेशन का प्रॉब्लम नहीं होगा। ये मेनली सब मछली के लिए आप कर सकते हैं। इससे कभी-कभी उन लोगों का डाइजेशन के लिए थोड़ा बहुत मोर्टेलिटी होता है, वो आपका नहीं होएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपका क्लियर हो गया। फिर आपका आएगा पंगासियस के लिए। पंगासियस का अर्ली मोर्टेलिटी बहुत ज़्यादा होता है, मतलब मछली स्टॉक करने के बाद देख रहे हैं कि मोर्टेलिटी हो रहा है, क्या हो रहा है। कभी आई स्पॉट डिजीज़ आता है, आई रेड हो रहा है, तो आप उसमें क्या कीजिएगा, उसमें आपको सॉल्ट बाथ देना पड़ेगा, थोड़ा बहुत सॉल्ट बाथ देके आपको उधर एनोफ्लॉक्सिसिन आप खाना में मिला के जो डोजेज आपको बोला हुआ है, सिंगी का डोजेज ही है, सेम डोजेज पानी में जितना देना है पंद्रह एम एल करके प्रति हज़ार लीटर में, और बीस एम एल करके आपका एक के जी खाना में आप उसका हिसाब से आप मछली को ट्रीट कीजिएगा, ठीक है। तो उसमें प्रॉब्लम नहीं आएगा, ये सब चीज़ कॉमन रह जाता है। फिर आपका आएगा पंगास हो गया, रूपचंदा का देखने के बॉडी काट के मार मर रहा है, उधर आपका डेंसिटी थोड़ा बहुत ज़्यादा हो जाएगा मछली का, तो ये होता है। फिर आपका इसका फीडिंग थोड़ा बहुत आपको मैनेजमेंट करना पड़ेगा, प्रॉपर फ्लॉक और फ्लॉक रखना पड़ेगा आपको और थोड़ा कोशिश कीजिएगा वेजिटेरियन वेजिटेरियन फीडिंग कराने के तो वो प्रॉब्लम नहीं आता। मेनली रूपचंदा का वही प्रॉब्लम आता है। फिर आपका जो लोग पबदा मछली कर रहे हैं, पबदा मछली का वैसे उतना कोई डिजीज़ नहीं है, लेकिन आपका इसका डाइजेस्टिव प्रॉब्लम में जो होता है थोड़ा बहुत, आपका पेट फट के या फिर पेट पे कुछ प्रॉब्लम या पेट सिकुड़ गई है, ऐसा करके अगर कुछ होता है तो आपको वही जेल देना पड़ेगा, ठीक है। और आपका इसका आई प्रॉब्लम आता है तो आपका पीएच स्टेबल करना पड़ेगा। मछली का आई प्रॉब्लम जिन लोगों का आता है, आप देखिएगा आपका पीएच बहुत फ्लैक्चुएट होता है, आपका पीएच ठीक नहीं है, कारण आपका टैंक में स्लज जमा हो सकता है, तो वो सब क्लियर करके आप लोग ठीक कर लीजिएगा। हाँ और पीएच स्टेबल करने का देखिए आप आ, क्या बोलता है, तेतुल बोलते हैं बंगाली में, वो तो देखिए आप पानी को आप फुचका का पानी मत बनाइए। आपका अगर जो नॉर्मल जल, नॉर्मल पानी का अगर पीएच सेवन है और पानी टैंक का आपका अगर ज़्यादा हो गया आप तो थोड़ा पानी ड्रेन आउट करके थोड़ा ना तो नया पानी दे दीजिए, ठीक हो जाएगा। वो परमानेंट इलाज है और बाकी सब टेम्पोररी इलाज है, बाद में फिर से बढ़ जाएगा तो आपका उधर पानी ठीक नहीं रहेगा, आपका एकदम फुचका का पानी हो जाएगा। तो कोशिश कीजिए वो ना हो, आपका पानी एकदम पानी की तरह रहे, ठीक है। और फिर आपका आ जाता है टेंगड़ा मछली के लिए। टेंगड़ा का देखिए बहुत डिजीज़ है, लोगों बोल, लोग बोलेंगे कि टेंगड़ा का उतना डिजीज़ नहीं है, डिजीज़ है आपका प्रॉपरली पकड़िए तो इसका हेड क्रैक डिजीज़ है, कैटफिश में मेनली होता है। फिर आपका हेड स्वॉलो डिजीज़ है, फिर डाइजेस्टिव प्रॉब्लम का है, आई प्रॉब्लम का है, फिर आ, गिल रॉटेन, फिर आपका फिन रॉट, ये सब बहुत सारा डिजीज़ है। इसका मेनली आप पकड़ लीजिए तो इसका एंटीबायोटिक थोड़ा बहुत खिलाना पड़ता है, थोड़ा एंजाइम्स खिलाना पड़ता है, तो आपका ये ठीक हो जाती है। मेनली आपका एनरोफ्लॉक्सासिन यूज़ करने से भी होता है, नहीं तो आपका एमोक्सिसिलिन 500 जो मेडिसिन है एमोक्स ग्रुप का, वो आप यूज़ कर सकते हैं, उसमें आपका अच्छा रिजल्ट आता है, उतना कोई ख़राब नहीं है, अच्छा रिजल्ट आता है और ठीक हो जाता है। देखिए बेसिकली सब डिजीज़ के बारे में एक ही वीडियो में बात करना संभव नहीं है। आप, आप लोगों को, आप लोगों को समझना पड़ेगा कि आपको कल्चर ठीक से करना पड़ेगा तो सब कुछ ठीक रहेगा। अगर किसी का कोई दूसरा कोई बीमारी का प्रॉब्लम आता है, मेरा नंबर दिया हुआ है, आप कॉल, कॉल कर लीजिएगा, आप लोगों का ज़रूर हेल्प करेंगे। Thank you.